रितु की ननंद ईशानी की शादी उनके घर के एक पड़ोस वाले लड़के संदीप से होती है। इस बात से रितु और उसकी सास मुक्ता बहुत खुश होती है। चलो अच्छा ही हुआ, ईशु की शादी भी अच्छे से और पूरे विधि विधान के साथ हो गई। और तो और उसका ससुराल भी पास में ही है, जिस कारण वो हमसे दूर भी नहीं गई। हाँ माँ जी, इसी बहाने ईशु हमारे नजरों के सामने रहेगी और प्यार भी बना रहेगा, है ना? मुक्ता और रितु दोनों ईशानी के बारे में बात कर ही रहे होते हैं कि उतने में वहां पर ईशानी चली आती है और वो दोनों उसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। अरे ईशु, तुम कल रात को ही यहाँ पर आई थी और तुम्हारी शादी अभी-अभी हुई है। ऐसे में बार-बार अगर तुम अपने मायके आओगी तो तुम्हारी सास तुम्हें बहुत डांटेगी। <laughs> नहीं रितु भाभी, मेरी सासू माँ बहुत अच्छी है और वैसे भी मेरा नसीब बाकी बहुओं की तरह थोड़ी ना है। मेरा मायका तो बगल में ही है, इसीलिए मेरा जब जी करे मैं अपने मायके में आया जाया करूंगी। <laughs> हाँ यीशु बेटा, ये घर तो तुम्हारा ही है, तुम जब चाहे तब आ सकती हो यहाँ पर। और शादी होने के बाद लड़कियां पराई थोड़ी ना होती है, बल्कि हमारे परिवार में और लोग जुड़ जाते हैं। हाँ ईशु, चलो बैठो अब, मैं तुम्हारे पसंद के पनीर पफ्स बनाती हूँ। वाह, पनीर पफ, ठीक है भाभी, जल्दी बनाओ। और बताओ बेटा, ससुराल में सब ठीक है ना? पग फेरे की रस्म के बाद दामाद जी से मेरी कोई बात ही नहीं हो पाई। हाँ माँ, वो दरअसल काम में बिजी है ना, इसीलिए। अच्छा सुनो ना माँ, मुझे ना बहुत सोने का मन कर रहा है, मैं आधा घंटा सो जाती हूँ, तब तक भाभी मेरे लिए पफ भी बना देगी, ठीक है ना? ठीक है बेटा, जा जाकर सो जा। फिर ईशु अपने कमरे में जाकर मस्त आधा घंटा सो जाती है और बाद में उठकर अपने भाभी के हाथ के बने पनीर पफ खाती है। माँ, भाभी, मैं क्या कह रही थी कि क्यों ना मैं ललित के कमरे का टीवी और एसी लेकर जाऊं, वो भी अपने ससुराल में। क्या? लेकिन ईशु, तुम्हें हमने दहेज में कितनी सारी चीजें दी है। हाँ भाभी, लेकिन मेरे दहेज में मिला हुआ टीवी और एसी सासू माँ ने अपने कमरे में लगा दिया है। अब मेरे और संदीप के कमरे में ना तो कोई टीवी है और ना ही कोई एसी, और हम दोनों दिन भर हॉल में तो नहीं बैठ सकते ना, हमें भी अपना प्राइवेट टीवी और एसी चाहिए। हाँ तो ले जाना बेटा, उसमें पूछने की क्या बात है, जा लेकर जा। ठीक है माँ, थैंक यू सो मच। फिर ईशानी अपने छोटे भाई ललित के कमरे का टीवी और एसी अपने ससुराल में लेकर जाती है। माँ जी, माना कि देवर जी दूसरे शहर पढ़ते हैं, लेकिन वो जब यहाँ घर पर आएंगे तब अपने कमरे में से टीवी और एसी गायब देखकर वो बहुत गुस्सा हो जाएंगे। अरे कोई गुस्सा वुस्सा नहीं होगा वो, क्योंकि हम उसके लिए नया खरीद लेंगे। हमारे पास पैसों की कमी थोड़ी ना है। माना कि हम इतने अमीर नहीं हैं, लेकिन इतने गरीब भी नहीं है कि इतनी सी चीजें अफोर्ड ना कर सके। हाँ माँ जी, लेकिन पैसा है इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि हम उसे पानी की तरह खर्च ही करते रहे। मैं तो बस अपनी राय दे रही थी, बाकी आपकी मर्जी। वही ईशानी अपने ससुराल जाकर अपनी सास सुनंदा से कहती है, ये देखिए सासू माँ, आपने मुझे जो छह हजार रुपए दिए थे ना, उसमें मैंने ये बढ़िया सा सेकंड हैंड टीवी और एसी लाया है, है ना एकदम मस्त। अरे वाह, क्या बात है ईशानी बहू, ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो बढ़िया है। वैसे बहू, पूरे के पूरे छह हजार रुपए खर्च हो गए क्या? हाँ सासू माँ, वैसे मेरा दोस्त दोनों के चार चार हजार बोल रहा था, लेकिन मैंने उसे दोनों चीजों के मिलाकर छह हजार रुपए दे दिए। ठीक है बहू, कोई बात नहीं। वैसे इन चीजों के लिए छह हजार रुपए भी कम है, क्योंकि बहुत मस्त मिली है चीजें। सच तो ये होता है कि ईशानी ने अपनी सास को बेवकूफ बनाया होता है। <laughs> मेरी सास भी ना सच में एकदम भोंदू है। इसे लग रहा है कि मैंने सच में ये दोनों चीजें पैसे देकर लाई है, लेकिन सच्चाई तो यही है कि मैंने इस बुढ़िया के दिए हुए पैसों को अपने पास ही रख लिया है और उसके बदले में जो सामान चाहिए था वो मैंने अपने मायके से लाया है। <laughs> ईशानी अब ऐसे ही अपने ससुराल में से पैसे लिया करती है और उन्हें खर्च ना करके वो सारा जरूरत वाला सामान अपने मायके से लेकर आती है। एक दिन की बात है, संदीप ईशानी को घर के लिए कुछ सामान लाने के लिए कहता है। तभी ईशानी अपने मायके से वो सामान लेने जाती है। ईशु बेटा आ गई तू? आ आ। क्या बात है ईशु, लगता है आज ससुराल में कोई काम ही नहीं है तुझे। हम्म? हाँ भाभी, क्योंकि घर के सभी लोग बाहर गए हैं और सीधा रात को ही आएंगे, इसीलिए मैं यहाँ पर आ गई। अच्छा ऐसी बात है क्या? हाँ भाभी, अरे वाह, ये क्या है, नए नए शर्ट्स? हाँ ईशु, तुम्हारे भैया को तोहफे में मिले हैं उनके जन्मदिन पर। लेकिन रितु भाभी, भैया तो इस तरह के शर्ट बिल्कुल भी नहीं पहनते। हाँ ईशु, मुझे पता है, वो ऑफिस के लिए प्लेन शर्ट ही पहन कर जाते हैं, तो क्यों ना मैं इन्हें संदीप को दे दूं? उनका और भैया का साइज भी तो सेम है। क्यों माँ, सही कहा ना मैंने? हाँ बेटा, सोच क्या रही है, लेकर जाना। ठीक है माँ, लेकिन अरे ले जा बेटा। पूरा दिन ईशु अपने मायके में ही आराम फरमाती है और शाम में भी रितु से ही अपने ससुराल वालों का खाना बनवा कर उन्हें पैक करके लेकर जाती है। जब ईशानी देखती है कि घर में राशन आया हुआ है, तब वो उनमें से भी आधा राशन अपने ससुराल लेकर जाती है। अरे ईशु, ये क्या? पोहा, चावल, सूजी, दाल, दूध, बेसन, ये सब सामान तुमने अपने लिए क्यों रख लिया? तुम्हारे ससुराल वालों के लिए मैंने उस थैली में खाना पैक कर दिया है। अरे भाभी, अब आपको क्या ही बताऊं, मेरे ससुराल में जिस क्वालिटी का राशन आता है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, इसीलिए मैं अपने लिए अलग से लेकर जा रही हूँ। अब ज्यादा थोड़ी ना है, थोड़ा सा ही तो है। अच्छा ठीक है, अगर ऐसी बात है तो लेकर जाओ, मैं बनिए से और सामान मंगवा लूंगी। अब धीरे धीरे रितु को ईशानी की ये हरकतें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। ऐसे ही ईशानी मीठी मीठी बातें करके अपने मायके में से कभी अपनी भाभी की साड़ी, तो कभी घड़ी या बर्तन, तो कभी अपनी माँ के गहने ले जाया करती है और ससुराल वालों द्वारा दिए गए पैसों को अपने पास ही जमा करती है और उनसे झूठ कहती है कि ये सामान उसने उनके ही पैसों से लाया है। फिर एक दिन ईशानी की माँ मुक्ता की तबीयत खराब हो जाती है। तब अपनी माँ को देखने के लिए ईशानी अपनी सास सुनंदा के साथ अपनी मायके आ जाती है। तभी ईशानी रितु के पास जाकर कहती है, रितु भाभी, मेरी सासू माँ को कुछ भी मत बताना कि मैं यहाँ से थोड़ा बहुत सामान लेकर जाती हूँ। हाँ, लेकिन ऐसे क्यों भला? उन्हें पता नहीं है क्या? और अगर ऐसा है तो तुमने ये बात उनसे क्यों छुपाई? ऐसे ही भाभी, अच्छा नहीं लगता ना इसीलिए। अरे ईशानी बहू, रितु, क्या बातें हो रही है तुम दोनों के बीच? तनिक यहाँ तो आओ और बैठकर बातें करो। जी काकी जी। हाँ आती हूँ सासू माँ। ईशानी की उस बात को लेकर रितु के मन में अब शक पैदा हो जाता है। ईशु ने मुझसे वैसे क्यों बोला होगा? अब इन दो महीनों में ईशु ने लगभग आधा मायका खाली तो कर ही दिया है। ना जाने इतने दिनों में वो घर की कितनी सारी चीजें लेकर गई है, तो उसमें सुनंदा काकी से छुपाने वाली क्या बात है? ये बात मुझे कुछ हजम नहीं हो रही। फिर एक दिन सुनंदा ईशानी को बाजार से एक नया लैंप खरीदी करने के लिए पैसे देती है, लेकिन हमेशा की तरह ईशानी उन पैसों को अपने पास ही रख लेती है और उसके बदले अपने मायके जाकर वहां से लैंप लेकर अपने ससुराल आती है। देखिए सासू माँ, है ना एकदम कमाल का लैंप? इसकी लाइट की क्वालिटी भी कितनी अच्छी है और इसका रंग भी है ना एकदम सुंदर। हाँ ईशानी बहू, सही कहा तूने, संदीप को भी ये लैंप बहुत पसंद आएगा। लेकिन उस लैंप को देखकर सुनंदा के मन में एक ख्याल आता है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने इस लैंप को पहले भी कहीं पर देखा है। कहाँ देखा है? अरे हाँ, याद आया, ये लैंप तो मैंने ईशानी के मायके में देखा था, वो भी उस दिन जब हम उसका हाथ मांगने गए थे। लेकिन ऐसे लैंप तो कई सारे हो सकते हैं ना, मैं भी क्या सोच रही हूँ। लेकिन उस दिन इसने जो घड़ी लाई थी वो भी इसके मायके में ही देखी देखी सी लग रही थी। और तो और इसने मेरे लिए जो साड़ी लाई थी वो भी इसके भाभी के साड़ी जैसी ही लग रही थी। और तो और राशन भी मायके का ही लग रहा है। वो लोग उसी कंपनी के पदार्थ इस्तेमाल करते हैं, फिर चाहे वो बेसन हो या फिर दाल। कहीं मेरे मन में चल रहा शक सही तो नहीं? लगता है ईशानी मुझसे पैसे तो लेती है, लेकिन सारी चीजें अपने मायके से लेकर आती है। पता नहीं उन पैसों का क्या करती है ये चुड़ैल। फिर सुनंदा इस बात का पता लगाने के लिए रितु को कॉल करती है और उससे सारी सच्चाई पूछती है, जिसके बाद रितु उन्हें सारी सच्चाई बता देती है कि ईशानी अपने मायके से ही सारी चीजें लेकर जाया करती थी। हाँ काकी जी, मुझे लगा कि आपको ये सारी बातें पता होगी। अच्छा, तो ये माजरा है। माजरा? लेकिन क्या हुआ है काकी जी? कुछ नहीं रितु बेटा। अच्छा चल ठीक है, मैं रखती हूँ फोन, तू अपना ख्याल रखना। लेकिन काकी जी।
सुनंदा कॉल कट कर देती है और अब उसे ईशानी की सारी चालें समझ आ चुकी थी। फिर उसके बाद वो ईशानी के पास चली जाती है। अरे माँ जी, आप मेरे कमरे में? चलो अच्छा हुआ, क्योंकि मैं आपके ही पास आ रही थी। मुझे पचास रुपए दीजिए ना, वो घड़ी का सेल खत्म हो गया है और दूध भी लाना है मुझे। शाम के चाय के लिए दूध ही नहीं है घर में। एक काम कीजिए, आप मुझे राउंड फिगर करके पूरे दो सौ रुपए दे दीजिए। फिर लगे हाथ में बिस्किट और पाव भी लेकर आती हूँ। कहाँ से लेकर आएगी? अपने मायके से, जहाँ से तू हर एक चीज लेकर आती है। हाँ? क्या ये आप क्या कह रही हो सासू माँ? अब अच्छाई की मूरत बनने की कोई जरूरत नहीं है बहू, क्योंकि मुझे तेरा सारा कच्चा चिट्ठा पता चल चुका है कि कैसे तूने पैसों के लालच में अपने पूरे मायके को खाली कर दिया है। हर एक चीज यहाँ पर लाई है तूने, और मुझसे और संदीप से झूठ कहा कि वो सब तूने बाजार से लाया है। क्यों, सही कहा ना मैंने? सासू माँ, वो ना, वो। अरे क्या वो वो ये सब करते हुए तुझे शर्म नहीं आई क्या? निर्लज्ज कहीं के, अपने ही घर वालों के साथ ऐसा कौन करता है भला? अरे इतने पैसे होने के बावजूद भी तुझे और पैसे क्यों चाहिए? कहाँ लेकर जाएगी इतने सारे पैसे? ऐसा कौन सा ताजमहल बांधना है तुझे? आखिर क्यों इतना लालच? माफ कीजिए सासू माँ, अब मैं आगे से ऐसा नहीं करूंगी। तूने एक बहुत ही बड़ी गलती की है और तेरी इस गलती के लिए मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगी। और तेरी सजा ये है कि तुझे आज के बाद हम एक रुपया भी नहीं देंगे। बाजार से जो भी सामान लाना है वो हम खुद लाएंगे। बात बात पर तू बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगी, और भले ही तेरा मायका पड़ोस में है, लेकिन तू वहां पर सिर्फ तीज और त्योहार के लिए ही जाया करेगी। वहां तेरा रोज रोज जाना बंद, समझी कि नहीं? क्या? नहीं सासू माँ, सासू माँ मुझ पर रहम कीजिए, प्लीज ऐसा मत कीजिए और मुझे माफ कर दीजिए सासू माँ। ईशानी अपनी सास के सामने बहुत गिड़गिड़ाती है, लेकिन सुनंदा उसे माफ नहीं करती और इस तरह ईशानी को उसके लालच की सजा मिलती है और वो अपनी इस गलती के लिए बहुत पछताती है।
लीना अपने पति पूरब और सास उपासना के साथ रहती है। लीना का पति वैसे तो उससे बहुत प्यार करता है, लेकिन हाल ही में पूरब के हाव भाव काफी बदल चुके थे। एक रात जब लीना अचानक से जाग जाती है, तभी वह देखती है कि पूरब उसके बगल में है ही नहीं। ये क्या, पूरब कहाँ चला गया? वो भी रात के दो बजे। पूरब, पूरब। लीना पूरब को पूरे घर में ढूंढने लगती है, लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं मिलता। फिर वो जाकर अपनी सास को उठाती है। हे भगवान, ये लड़का इतनी रात को कहाँ चला गया? एक काम कर बहू, तू उसे फोन कर। माँ जी, आपको क्या लगता है कि मैंने उसे फोन नहीं किया होगा? अरे मैंने उसे फोन करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो मेरा फोन उठा ही नहीं रहा। ना जाने किस चुड़ैल के पास जाकर मुंह मारने लगा है आपका सपूत। लीना बहू, ज्यादा मुंह मत चला, वो मेरा बेटा है और वो बाकी लड़कों की तरह बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उसकी परवरिश मैंने की है। हाँ तो परवरिश भले ही आपने की हो, लेकिन अभी मुझे उसके लक्षण कुछ ठीक नहीं लग रहे माँ जी। फिर वो दोनों दो घंटे तक उसका इंतजार करते हैं, जिसके बाद चार बजे पूरब वापस आता है। पूरब बेटा, क्या हुआ है? कहाँ चला गया था तू? अरे आप तो कितने प्यार से पूछ रही हो माँ जी, और तुम पूरब आ गए मुंह मारकर। बताओ, इतनी रात को कहाँ गए थे तुम? और हम दोनों को इतनी रात को अकेला छोड़कर बाहर जाने में तुम्हें शर्म नहीं आई क्या? निर्लज्ज कहीं के। लीना, ये सब तुम क्या कह रही हो? तुम जो कुछ भी कह रही हो या सोच रही हो वो सब गलत है। मैं कहीं मुंह मारने नहीं गया था। मुझे वाकई में एक अर्जेंट ऑफिस का काम आ गया था, इसीलिए मैं ऑफिस चला गया था। वाह जी वाह, अरे तुम्हें क्या लगता है मैं कोई दूध पीती हुई छोटी बच्ची हूँ क्या, जो मुझे कुछ भी समझ नहीं आएगा? और इतनी रात को ऑफिस कौन जाता है? ओफ लीना, अरे मेरा ऑफिस तो नाइट में भी चालू रहता है। नाइट शिफ्ट के लिए अलग से वर्कर है वहां पर। प्लीज जरा अपनी ओवर थिंकिंग कम कर दो यार, फॉर गॉड से। देखा, मैंने तुझे पहले ही कहा था कि मेरा बेटा कुछ गलत नहीं कर सकता। अरे गलत और घटिया तो तेरी सोच है बहू, बड़ी आई मेरे बेटे पर इल्जाम लगाने वाली। हम्म।
फिर एक दिन जब लीना राशन वाले की दुकान में कुछ सामान खरीदने के लिए जाती है, तभी अरे आइए आइए लीना भाभी, कुछ सामान लेना रह गया था क्या? ये परसों ही पूरब भाई साहब सारा सामान लेकर गए थे। क्या पूरब? और वो भी आपकी दुकान पर? लेकिन वो यहाँ पर क्यों आया था? उसका क्या काम था यहाँ पर? अरे ये कैसी बातें कर रही हो भाभी आप, दुकान में ग्राहक सामान लेने ही आएगा ना। <laughs> वैसे उन्होंने ढेर सारा सामान खरीदा, ए टू जेड सामान खरीदा है उन्होंने, इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि आखिर क्या सामान रह गया जो आपको आना पड़ा। लेकिन पूरब ने तो घर पर कोई राशन नहीं लाया। ये पूरब आखिर क्या कर रहा है? किसके लिए इसने राशन खरीदा होगा? फिर घर जाते समय लीना को रास्ते में ईशानी मिलती है, जो कि पूरब के ही ऑफिस में काम किया करती है। अरे लीना, कैसी हो तुम? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ ईशानी, बस थोड़ी सी खरीदारी करने आई थी। अच्छा, और पूरब के साथ आजकल मजे चल रहे हैं कि नहीं? और ऐसा क्यों भला, ऐसे क्यों बोल रही हो तुम ईशानी? क्या तुम भी लीना, अरे उसका टाइम शिफ्ट का ड्यूरेशन कम हो चुका है ना, अब वो दूसरे प्रोसेस में शिफ्ट हुआ है, जहाँ के वर्किंग आवर्स नौ नहीं बल्कि सात घंटे हो चुके हैं। वो तो रोज ऑफिस से जल्दी निकल जाता है और अभी तो वो अपने फ्रेंड्स के साथ रुकता भी नहीं है तफरी करने के लिए। अच्छा, ऐसी बात है क्या? ईशानी की बातें सुनकर लीना का शक और ज्यादा बढ़ जाता है। फिर घर जाकर वो अपनी सास को सारी बातें बताती है। अब आप ही बताइए माँ जी, मैं सही कह रही थी या गलत? आपका बेटा किसी और को राशन देता है। अरे वो तो ऑफिस से जल्दी निकलता है, लेकिन घर पर घंटों लेट आ रहा है। रात में तो अचानक से ऑफिस के काम के लिए बाहर निकल जाता है। ये सब क्या चल रहा है माँ जी? अब आप ही कुछ कीजिए। हाँ बहू, बात तो एकदम सोचने वाली है। आने दे उसे आज, आज तो मैं उसे अच्छे से पूछ कर रहूंगी। फिर रात में पूरब जब घर आता है तभी उसे उपासना और लीना सवाल पूछने लगती है। बता बेटा, चुप क्यों हो गया तू? ओफो माँ, आप और लीना को क्या हो गया है? कितना शक कर रही हो आप दोनों मुझ पर। अरे आप दोनों जैसा सोच रही हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने राशन अपने ऑफिस के एक गरीब और जरूरतमंद कर्मचारी को दिया है। अब पुण्य करना भी पाप हो चुका है क्या? क्या?
हाँ लीना, और लीना प्लीज मेरा विश्वास करो बाबा, मैं क्यों किसी और के चक्कर में पड़ूंगा। तुम्हारे दिमाग में जो ख्याली पुलाव पक रहा है वैसा कुछ भी नहीं है। प्लीज मुझ पर भरोसा करो लीना। कैसे भरोसा करूं पूरब, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि आजकल तुम्हें हो क्या गया है। तुम झूठ कहते हो या सच, इस पर भी अब शक होने लगा है मुझे। इतना कहकर लीना अपने कमरे में चली जाती है। लीना, अरे लीना मेरी बात तो सुनो यार, लीना। फिर एक दिन जब उपासना हॉस्पिटल में अपने रूटीन चेकअप के लिए जाती है, तभी वो वहां पर पूरब को एक औरत के साथ देख लेती है और वो उसका पीछा करने लगती है, लेकिन वो उतने में वहां से चला जाता है। ये क्या, ये तो पूरब ही था, लेकिन ये किस औरत के साथ था? आखिर कौन थी वो? कहीं लीना बहू का शक सच तो नहीं है ना? फिर रात होने पर उपासना पूरब से अकेले में कहती है, पूरब बेटा, ये सब क्या चल रहा है तेरा? क्या मतलब माँ, आखिर आप कहना क्या चाहती हो? अब ज्यादा भोला मत बन, मैंने आज तुझे हॉस्पिटल में देखा था और तेरे साथ एक औरत भी थी। क्या? वो मैं नहीं था माँ, और ये हो ही नहीं सकता। झूठ मत बोल पूरब, वो तू ही था। मेरी आंखें धोखा नहीं दे सकती। मैं इतनी भी बूढ़ी नहीं हुई हूँ। तूने यही सफेद शर्ट पहना था और वो तेरी ही गाड़ी थी जिसमें वो औरत बैठी थी, और फिर तू उसके साथ चला गया। लेकिन माँ, सफेद शर्ट तो नॉर्मली सभी लोग पहनते हैं। आप मेरा यकीन कीजिए, मैं वहां पर नहीं था। चुप हो जा पूरब, मैं तेरी माँ हूँ और एक माँ अपने बच्चे का झूठ पकड़ ही लेती है। तेरी शादी हो चुकी है, अब घर गृहस्थी बन चुकी है और अपनी हंसती खेलती शादीशुदा जिंदगी को इसे गैर औरत के पीछे पड़कर बर्बाद मत कर, समझा तू? ओफो माँ, क्या आप भी सच में क्या से क्या सोच रही हो? जो मन में आ रहा है बोले जा रही हो, जबकि मैं कह रहा हूँ कि मैं वहां पर नहीं था। चुप, एकदम चुप। जितना मैंने कहा है उतना कर। मेरी बातों को ध्यान से सुन और अपनी घर गृहस्थी में ध्यान दे। फिर एक दिन जब लीना का जन्मदिन होता है, तभी वो पूरब के आने का इंतजार कर रही होती है। कब से केक खाना है मुझे, ना जाने कब आएगा ये पागल लड़का। कितनी देर हो चुकी है, अब तक तो उसे ऑफिस से आ जाना चाहिए था। लगता है सीधे बारह बजे के बाद ही आएगा माँ जी, जब मेरा जन्मदिन खत्म हो चुका होगा।
अरे इनका ऑफिस तो कितने जल्दी छूटता है, लेकिन उसके बावजूद भी ये घर पर कितने लेट आते हैं। सच में परेशान हो गई हूँ मैं अपने पति से। बहू, अब तो मुझे भी पूरब पर शक होने लगा है कि आखिर वो कहाँ पर जाता है और उसे इतनी देर क्यों लगती है। घर में तो मानो उसके पाँव ही नहीं टिकते हैं। राजों से भरा हुआ है आपका बेटा माँ जी, लेकिन अब बस बहुत हुआ, अब मुझे सच का पता लगाना ही होगा। देखिए माँ जी, कल हम दोनों पूरब के ऑफिस के बाहर चले जाएंगे, छुपकर उसकी निकलने की राह देखेंगे और जैसे ही वो ऑफिस के बाहर निकलेगा हम उसका पीछा करेंगे। हाँ बहू, बिल्कुल सही कह रही है तू, यही प्लान सही रहेगा। फिर अगले दिन उपासना और लीना दोनों मिलकर पूरब के ऑफिस के बाहर चले जाते हैं और छुपकर उसकी राह देखने लगती है। और जब वो बाहर निकलता है तब वो दोनों मिलकर उसका पीछा करने लगती है। अरे ओ टैक्सी वाले भाई साहब, जल्दी जल्दी चलाओ ना, कहीं वो आगे निकलकर गायब ना हो जाए। और नहीं तो क्या, अरे टैक्सी चला रहे हो या बैलगाड़ी, जल्दी भगाओ, खाना नहीं खाया क्या सुबह का? अरे क्या मैडम आप भी, मैं तो अपनी टैक्सी फुल स्पीड में ही भगा रहा हूँ। तो फिर और स्पीड से भगाओ, आज तो पूरब की खैर नहीं, आज तो इसके सारे राजों से पर्दा उठाकर ही रहेंगे। बाय गॉड, अगर किसी लड़की का चक्कर हुआ ना तो मैं पूरब और उस डायन का दोनों का कचुम्बर बनाकर रख दूंगी, बता दे रही हूँ माँ जी। फिर पूरब अपनी गाड़ी को रोककर एक घर में चला जाता है और तभी उपासना और लीना भी खिड़की से झांक कर देखने लगती है। लेकिन पूरब तो असल में अपने बचपन के दोस्त अतुल की देखरेख करने आया होता है। धन्यवाद पूरब भाई साहब, आप सच में बहुत अच्छे और सच्चे दोस्त हो। आप तो हर रोज अतुल को देखने आते हो, हमें जो जो चाहिए, जिस चीज की मदद हो सब देते हो। आधी रात को भी अतुल के लिए चले आते हो। इस कलयुग में आप जैसा दोस्त पाना बहुत मुश्किल है। सच में भाई साहब, आपका तहे दिल से धन्यवाद। शारदा भाभी, आप ये सब बोलकर मुझे पराया महसूस क्यों करा रही है? अतुल मेरी जान है। सारा सच अपनी नजरों के सामने देखकर लीना और उपासना हैरान हो जाती है। फिर वो दोनों भी अंदर चली जाती है और तभी पूरब, अतुल और श्रद्धा उन दोनों को देखकर चौंक जाते हैं। माँ, उपासना, तुम दोनों यहाँ पर? हाँ पूरब, वो दरअसल दरअसल हमें तुम पर कुछ ज्यादा ही शक होने लगा था और इसीलिए हमने तुम्हारा पीछा किया। लेकिन जब हम यहाँ पर पहुँच गए तो ये सब देखकर हमारा दिल भर गया बेटा। अतुल बेटा, ये सब क्या हो गया तुझे? मुझे माफ कर दो लीना, लेकिन मैं मजबूर था क्योंकि माँ मेरी तरह ही अतुल पर बचपन से ही जान देती है और वो पहले से ही हार्ट पेशेंट है, इसीलिए मैंने घर पर अतुल के बारे में कुछ नहीं बताया। इसका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था, लेकिन अभी ये रिकवर हो रहा है। पहले से इसकी तबीयत अब बहुत ठीक हो गई है। ये जानकर बहुत अच्छा लगा बेटा। मैं तेरे लिए व्रत करूंगी, भगवान से बहुत प्रार्थना भी करूंगी। अब मैं समझी, उस दिन हॉस्पिटल में तेरे साथ शारदा थी और तूने राशन भी इन्हीं को ला कर दिया था। लेकिन पूरब, अगर तुम मुझे पहले ही बता देते तो मैं भी शारदा भाभी की मदद ही कर देती ना। I am sorry Leena. कोई बात नहीं, क्योंकि किसी अच्छे काम के लिए बोला हुआ झूठ झूठ नहीं होता और इस तरह अंत में सब कुछ ठीक हो जाता है और सारी गलतफहमी दूर हो जाती है। सोनाली और इंदर एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और वो दोनों लव मैरिज कर लेते हैं। सोनाली के ससुराल वाले बहुत अमीर होते हैं, उनकी खुद की राशन की दुकान होती है, लेकिन अमीर होने के बाद भी उनमें जरा भी घमंड नहीं होता। ये लो सोनाली बहू, ये तुम्हारे लिए शगुन के गहने और ये खूबसूरत सी साड़ी पसंद आई ना तुम्हें? हाँ माँ जी, ये तो बहुत ही सुंदर साड़ी है। मैं इस साड़ी को पहनने के बाद इसका एक बढ़िया सा लहंगा भी बना सकती हूँ। मतलब ये तो क्या कह रही है बहू, मैं कुछ समझी नहीं। अरे कुछ नहीं माँ जी, वैसे इन गहने और इतनी खूबसूरत साड़ी के लिए थैंक यू सो मच। चलिए मैं आपके लिए गर्मा गर्म मसालेदार चाय बनाती हूँ। ठीक है बहू। पुष्पा एक बड़े से बक्से में घर के सारे पुराने कपड़े अपनी काम वाली को देने के लिए निकाल रही होती है। तभी वहां पर सोनाली आती है। अरे ये क्या माँ जी, आप ये सारे कपड़े कहाँ ले जा रही है? कहीं ले नहीं जा रही बहू, मैं इन्हें काम वाली शांताबाई को दे रही हूँ। इसमें इंदर के पापा के पुराने कपड़े हैं, इंदर के कॉलेज टाइम के शर्ट और टी शर्ट, और मेरी भी काफी पुरानी साड़ियाँ हैं। ओफो माँ जी, आप भी ना खामखा इन्हें शांताबाई को दे रही हो। तो इन पुराने फटे हुए कपड़ों का मैं क्या करूं? क्या इनका आचार डालूं? <laughs> वैसी बात नहीं है माँ जी, आपको मैं वो बात कहकर नहीं बल्कि करके दिखाऊंगी। बस ये सारे पुराने कपड़े आप मुझे दे दीजिए। सोनाली को हमेशा से ही टेलरिंग का बहुत शौक होता है। वो उन सारे पुराने कपड़ों को अलग ढंग से काट कर एक नया सा डिजाइन बनाती है। शर्ट और पुराने कुर्तों को काट कर उनसे ब्लाउज और टॉप बनाती है और अपनी सास की पुरानी साड़ियों से वो अनारकली ड्रेस और लहंगा बनाती है। ये सब देखकर उसकी सास, ससुर और पति तीनों के तीनों आश्चर्यचकित रह जाते हैं। वाह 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 बहुरानी, तुमने तो ये कमाल ही कर दिया। इन सभी पुराने कपड़ों से तुमने एकदम नए नवेले और शानदार कपड़े तैयार किए हैं। वाकई में काबिले तारीफ काम है तुम्हारा। होगा क्यों ना, आखिर बीवी किसकी है। <laughs> हाँ बेटा, ये बात भी बिल्कुल सही है। <laughs> Thank you so much. अब मैं ये अनारकली ड्रेसेस और ये खूबसूरत से लहंगे मेरी फ्रेंड की शादी में पहनूंगी। बहू, तुम इन सब कामों में कितनी माहिर हो। तुम अपना खुद का दुकान क्यों नहीं खोल देती? हाँ सोनाली, वहाँ तुम अपने हाथों से बनाए हुए सारे डिजाइनर ड्रेसेस बेच सकती हो। हाँ, वैसे आइडिया तो बहुत ही अच्छा है। ठीक है, तो तू कल से ही काम शुरू कर दे। वैसे भी मोहल्ले में हमारी एक दुकान है जो खाली पड़ी है, उसे रेंट पर देने की जगह तुम ही उसमें अपने ड्रेसेस बेचना शुरू कर दो। हाँ माँ जी, आज के ज़माने में जहाँ एक लड़की की शादी होने के बाद उसके ससुराल वाले उसे कुछ काम नहीं करने देते, वहीं आप लोग मुझे कितना सपोर्ट कर रहे हो। दिल से thank you माँ जी। सोनाली अब अपनी दुकान खोल देती है। वो दिन रात मेहनत करके अलग और हटके डिजाइन वाले कपड़े बनाकर बेचने लगती है। उसकी दुकान के ठीक सामने नूपुर नामक एक लड़की की कपड़े की दुकान होती है, लेकिन सोनाली की दुकान खोलने की वजह से नूपुर की दुकान पर काफी ज्यादा फर्क पड़ता है और उसके ग्राहक कम होने लगते हैं। एक दिन एक माँ बेटी नूपुर की दुकान पर आते हैं। ये देखिए, शादी के जोड़े की ये सुंदर सुंदर डिजाइन है मेरे पास। आलिया भट्ट से लेकर परिणीति चोपड़ा तक सबने व्हाइट लहंगा ही पहना था, उन्हीं की तरह है ये। It's very trending. अरे काहे का ट्रेंडिंग, तुम्हारी अक्कल वक्कल ठिकाने पर है कि नहीं? शादी है, किसी का अंतिम संस्कार नहीं जो सफेद कपड़े पहनकर करने चले जाओ। हाँ माँ, शादी में मुझे लाल या हरा जोड़ा ही पहनना है। ये हो क्या गया है सबको?
सेलिब्रिटीज को देखकर सब उन्हें कॉपी करने लगते हैं। हमारे कल्चर और ट्रेडिशन का तो कोई महत्व ही नहीं रहा। अरे हमारी संस्कृति का तो लिहाज करो, जमाने को बिगाड़ कर रख दिया है इस आलिया कालिया ने। तभी उस दुकान से बाहर आने पर उन दोनों माँ बेटी की नजर सोनाली की दुकान पर जाती है। अरे माँ, वो देखो, उस दुकान की तरफ तो हमारी नजर ही नहीं गई। उसमें तो एकदम बढ़िया बढ़िया डिजाइन्स वाले लहंगे हैं, और तो और उनके पास तो लाल और हरा वाला भी लहंगा है। हाँ बेटा, चलो, इस मनहूस दुकान में तो राजनीति, परिणीति और आलिया कालिया के अलावा और कुछ नहीं रखा। चलो। फिर माँ और बेटी दोनों सोनाली की दुकान में जाते, जहाँ पर उन्हें भारतीय संस्कृति को मद्देनजर रखते हुए सोनाली द्वारा बनाए गए अनोखे डिजाइन्स मिलते हैं। ये देखिए, ये डिजाइन्स आप पर बहुत जचेंगे। आप मारवाड़ी हो ना, तो आपके ट्रेडिशन को भी ये काफी झलका रहा है। सच में बेटा, ये डिजाइन तो बहुत ही सुंदर है। मुझे तो ये दुकान बहुत अच्छी लगी। माँ, मैं तो ये लाल वाला लहंगा ही लूंगी। आप तो बहुत ही अच्छी डिजाइनर हो, कितने सुंदर सुंदर लहंगे हैं आपके पास। वाह, सच में मजा ही आ गया। ये सारे लहंगे मैंने अलग-अलग कपड़ों को मिलाकर यानी अपसाइकल करके बनाए हैं। कुछ साड़ी से है, कुछ कुर्तों से और कुछ शर्ट से बनाए हैं। वाह, अमेजिंग। सोनाली की दुकान की तरक्की से अब नुपुर की दुकान पर कुत्ता तक दुम हिलाते हुए नहीं आता। एक दिन सोनाली और इंदर कहीं घूमने चले जाते हैं। इंदर ने तो कहा है जल्दी से तैयार होकर जंगल के पास वाली नदी के लोकेशन पर आ जाना। उसने मेरे लिए आज नाइट सरप्राइज प्लान किया है और आज वो मुझे इस सुंदर सी नाइटी में देखकर तो फ्लैट ही हो जाएगा। <laughs> सोनाली होटल के रूम में नाइटी पहनकर सजने लगती है। वो नाइटी भी उसने खुद ने ही बनाई होती है, लेकिन बाहर जाने से पहले ही उसकी नाइटी एक ड्रॉवर में अटक जाती है और वो फट जाती है। अरे नहीं, ये क्या, मेरी नाइटी तो फट गई। मैंने कितने प्यार से बनाया था इसे, अब मैं क्या पहनूंगी? इंदर के तो मैसेज पे मैसेज आ रहे हैं, अब इतनी लास्ट मिनट पर मैं क्या करूं? सोनाली बहुत परेशान हो जाती है। वो आसपास कपड़े ढूंढती है जिससे वो कोई नाइटी बना सके, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिलता। होटल रूम के बाहर देखने पर उसे ढेर सारी घास नजर आती है और उसके साथ फूल और पत्ते भी होते हैं। चलो अब मुझे इसी से कुछ बनाना होगा। सुई धागा तो हमेशा मेरी बैग में ही रहता है। भगवान जी, अब सब आपके हाथ में है, प्लीज इस नाइटी को अच्छा बना देना। मैंने इससे पहले घास और फूल पत्तों की नाइटी कभी नहीं बनाई। फिर सोनाली फटाफट से एक बेहद ही खूबसूरत घास की नाइटी बनाती है और वो पहनकर वो नदी किनारे जाती है। इंदर तो सोनाली को उस नाइटी में देखकर पागल ही हो जाता है। वाह सोनाली, तुम इस घास की नाइटी में क्या लग रही हो, कितनी सुंदर है ये, amazing, thank you so much Inder. फिर सोनाली और इंदर नदी के पास ही रात भर बैठकर बातें करते हैं और अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। सोनाली के घास की नाइटी की फोटो सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के बाद वो काफ़ी फेमस हो जाते हैं और उसे अब ढेरों ऑनलाइन ऑर्डर्स भी आने लगती है। इंदर, मुझे एक साथ 200 घास की नाइटी की ऑर्डर्स आई है। वाह, कॉन्ग्रेचुलेशन सोनाली। सोनाली अपनी घास की नाइटी को दुकान में भी बेचने लगती है और खूब मेहनत करके वो आगे जाकर एक बहुत बड़ी फैशन डिजाइनर बनती है।